मैं खुशरू आपका स्वागत करती हूँ Akhbar Bani Gossips में। jiya Fans को कुछ मिलता तो है नहीं, पर जब भी कुछ ऐसी चीज़ मिल जाती है उसको तोड़ मरोड़ के कुछ ना कुछ करके जो है बोलने लग जाते हैं। जैसे कि स्पेशली जिया जो है हमेशा ही बिचिंग करती हुई नजर आती है, पीछे पड़ी हुई नजर आती है मनीषा के। वैसे ही जो है मनीषा से अगर कुछ ऐसी चीज़ें हो जाए तो कैसे jiya Fans छोड़ सकते हैं। जैसे कि आप लोगों को पता है कि टास्क चल रहा है, टास्क के दौरान जो है जिया की दुकान पे मनीषा गई और वहां पर कुत्ता खरीदने की बात की और कि कुत्ता जो है एक में दे दो, नहीं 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 मैं चार मोती में दूंगी, नहीं एक ही में चाहिए, ये वाला ठीक है, ये वाला ले लो, नहीं ये कुत्ता बहुत अच्छा है, वफादार है। वहां पर मनीषा ने बोला मेरे पास कुत्ते हैं, दो कुत्ते हैं, वो वफादार हैं। ये बोले नहीं नहीं तुम, अ, वो कुत्ते वफादार नहीं हैं, आप ये कुत्ता बहुत ज़्यादा वफादार है। जहाँ पर ये बात होती है, जहाँ पर ये jiya Fans काफ़ी सारा मुद्दा उठा के बैठे हैं कि देखो मनीषा ने जो कि काफ़ी ज़्यादा गुण गाते हैं, ये अबीशा फैन गुण गाते हैं, अपने ही दोस्तों को कुत्ता बोल बैठी है कि मेरे ये दोनों कुत्ते हैं और ये मेरे वफादार है, ऐसे कैसी दोस्ती। भाई एक बात है, मनीषा ने बहुत बार ओए लड़का, ओए साला, ओए कुत्ते, ऐसा बहुत बार उनके मुंह पे भी बोला है। और दोस्ती इतनी गहरी होनी चाहिए कि अगर आप पीठ पीछे भी गाली निकालते तो वो गाली में भी जो है प्यार होता है। और मनीषा ने ये नहीं किया है, ये तो हमें बाद में पता चलेगा कि आखिरकार कुत्तों के बारे में वो क्या बात कर रही थी, प्रॉपरली क्या बात कर रही थी। यहाँ पर मनीषा जो है जो बात कर रही थी, ये टोंड मार रही थी जिया, और वैसे भी वहां पर मनीषा ने कोई भी टैडी खरीदा नहीं है क्योंकि टोंड मारते हुए जिया बात कर रही थी। और यही मुद्दे को लेके जो है अभी मुद्दा बना रहे, एक छोटी सी चीज को लेके मुद्दा बना रहे हेटर्स और मनीषा के ऊपर उंगलियां उठा रहे हैं। मनीषा ने बहुत बार पहले बोला है, और भाई ऐसी भी क्या दोस्ती जिसमें एक बार कुत्ता ना बोला जाए, कुत्ता तो बनना ही पड़ता है, कुत्ता तो बोलना ही पड़ता है। और वैसे भी कुत्ता बोलने पे कोई ऑब्जेक्शन भी नहीं होना चाहिए, कुत्ता तो मतलब कि एक बहुत अच्छी गाली है, वफादारी का सबूत है ना। पर क्या कुत्ता क्या वफादार नहीं होता, जैसे जिया का कहना है। क्या कहना चाहेंगे आप? अभी सोशल मीडिया पर बहुत ज्यादा चिल्लम चाली चल रही है, jiya Fans को एक मुद्दा मिल चुका है, आप कैसे मुंह तोड़ जवाब देना चाहेंगे इस चीज का? अ, मनीषा फैंस, अभिया, अ, अबीशा फैन और Elvish के फैन, बताइए जरूर। इसी के साथ मैं लेती हूँ इजाजत, नमस्कार।